इतने दिन से आप लोग आये हैं हमारा साथ देने के लिए, हमारा उसला बढ़ाने के लिए, तो आप सभी को दन्यवाद, आप जितने भी जनलिस्ट को देने को भी मारा साथ देने, इतने दिनों से आप भी डटे हुए हो, और हमें एक कवरेज दे रहे हो, हमारा जितना भी हैं अभी कई दिन से बर्ध कुछन एक बात बोड रहा है कि बारह साल से चुप कुछ थे बारह साल पहले पोले क्यूंए इतने दिन को गव्य चुप किया तो मैं इसी चीज़ का बवाद देना चाहते हूं 2012 में जूनियर का कैम्प लगा था लखनों वहाँ पे एक सिकाई दर्द हुई थी पुलिस टेशन में सेक्शूल अरास्टमेंट के खिलाख में 24 गंडे के अंदर ही उस F.I.R. को भी फॉआ लिया गया और उस मामले को महीं पर अफाद अफाद बादिया गया था उसमें 5-7 लड़कियों ने कंप्लेंट दी थी पुलिस टेशन में सेक्शूल अरास्टमेंट की दूसरी बाद 2014 में आप लोगों ने सनावी होगा कोई एक P.J. था हमारा ट्रेनर और P.J. दोनों काम करते थे वो वो नेशनल कैंप में थे गिता पोगाट के साथ उनके ट्रेनर थे उनकी वाइफ भी रैसलिंग करती थी वो उस टाइम पे नेशनल कैंप में थी उन्होंने कुछ अरकते दे कि नेशनल कैंप में उत्ते हुए जब उन्होंने उसके किलाफ आवाज इठाई को चीज को बताया बाकी जो भी लोग थे उनको बताया 24 जंडे के अंदर उनका कैंप से नाम कट गया उनको कैंप से बारवेज दिया गया उनकी जो वाइफ थी उनका भी नेशनल कैंप से नाम काट दिया था और वो उस दिन के बाद से आज तक कभी भी किसी competition में participate नहीं कर पाई है तीसरी बात अभी जब हम जंतर मंतर पे बैठे थे उससे पहले सरकार के अधिकारी से हम मिले थे जंतर मंतर पे बैठने से 3-4 महिने पहले की बात है हमने उनको हर एक बात बताई थी कैसे लड़कियों के साथ में sexual harassment हो रहा है कैसे लड़कियों को दूड़ी किया जा रहा है mentally टोर कर किया जा रहा है हर level पे मतलब खिलाडियों को इतना प्रेशान किया जा रहा है कि खिलाड़ी कुछ भी करने को ready है अपनी life के साथ में जब हमने 24 महीने बेट कर लिया उसके बाद कुछ भी नहीं हुआ फिर हम जंतर मंतर पे आए जब हम government से बात करने के लिए खेल मंतर जी से बात करने के लिए गई लास्ट दिन जब हमने दर्ना कदम किया था सभी खिलाड़ी अंदर गये थे खेल मंतरी जी के सामने सारी बाते बताई थी सभी लड़कियों ने sexual harassment के उपर बाते बताई थी अपने इंसिडेंट से एर किये थे सभी लड़किया रो रही थी उनके सामने ही लेकिन कोई भी action नहीं लिया गया था उस ताहिंपे भी खेल मंतरी जी ने कमेटी बना के उस मामले को फिर से रफादफा करने की कोशिज की तो आप देख लेजिए हमने हर लेवल पे हमने आवाज उठाने की कोशिज की लेकिन जिसने भी कोशिज की उस मामले को वही बतबा दिया गया तो जो वो बोल रहा है कि 12 साल से शुप थे तो आप देख लिए 12 साल से हम शुप क्यों थे हमें रेस्लिक करना था हमारी लाइब हमारा केरियर सब कुछ हमारा दावर पे लगा होता है इसलिए हमारे इंदर इतनी इंमत नहीं हो पाई कभी भी आज हम उस मुकान पे पहुँजगे कि हाँ अभी तो इस से आगे तो मौत है तब हमें इमत आई तब हम लोग साथ में कि क्योंकि जब भी किसी एक नहीं आवाज आई तब ही उसके आवाज को दबा दिया गया इसलिए सब लोगे गठागे आप देख लिए हम इतने लोगे गठागे फिर BFIR नहीं हो रही है जल्दी से उसके उपर कारवाई नहीं हो रही है तो बहुत मुश्किल है ऐसे इंसान के किलाब कड़ा होना जो इतने सालों से अपनी पावर का अपनी पूजिशन का गलती इसमाल कर रहा है एक बार हम पता देते हैं जी उसके बाद में आपके सुटर लिया अपको अभी काफी टाइंस यही कोशी रूट रहा है कि हम नेशनल्स निखिलना चाहते हैं हम कोई टॉर्णमेंट निखिलना चाहते हैं इसलिए हम यह प्रोटेस्ट पे बैठे हैं 2016 में मैं ट्राइल से गई पिए इंडिया में और मैं फर्स आई थी है तो यह रूर होता है जो इंडिया में फर्स आता है वही क्वालिफिकेशन करने के लिए जाता है टॉर्णमेंट तर्की में हमारा क्याम लगा हुआ था क्वालिफिकेशन टॉर्णमेंट के चार दिन बाकी थे चार दिन पहले मेरी ट्रायल एक इंडियन लड़की के साथ दी गई जबके मैं इंडिया में फर्स आगे गई थी सिरफ मेरी ली गई ये question पूछन आप प्लीज उसे कि सरफ मेरी ट्रकी में ट्रायल लेने का क्या मतलब बाहर कभी, इंडिया से बाहर जागे कभी इंडियन इंडियन की ट्राइल्स नहीं होती और किसी बेमें ट्राइल्स видим लिगी, मेरी ट्रायल्स लिगी ऐसे ही अभी 2012, 22 में एक लड़की की ट्राइल हुई और वो ट्रेन में थी, वो जी चुकी से अपनी ड्रायल, उसको ट्रेन में से वापस बुलाया कि कल फिर दुबारा ड्रायल होगी आपकी, उस लड़की ने विदेश के पास कॉल किया, कि दिदी ऐसे से हो रहा है, मेरी ड्रायल दुबारा क्यों ली जारी है, यह भी तो ट्रा वाणनमेंट में खेलना चाहतें, और दोबारा जब उस लड़की ने ट्रायल दी, उस लड़की को हरवाया गया, पहली ट्रायल में वो जीत रही थी वो लड़की, क्योंकि 24 गंटे में उसको दोबारा वेड कट दिया है, वो लड़की उस दिन ट्रायल वाड़े दिन भी बारा लिया गया, उस लड़कियों का उल्टी हो रही थी, मैं खुद एक रही ट्रायल में वो लड़की बार-बार हर मैस के बाद में उल्टिया कर रही थी, वीजारी, ट्रेन में रोते हुए उसने इंदर को फोन किया था, कि जी ऐसे ऐसे हो रहा है, तो मैं भी राचार थ साथ भी कभी मैट के उपल गल्स दिसिजन हो जाते हैं, लेकिन कभी अगर किसी इंदर को गोसित कर दिया, उसके बाद में किसी भी इंटरनेशनल, नैशनल कॉंपेटिशन कोई भी हो, इस भी उठा के देग लिजिए, कभी भी सेकिंड टाइम उस बाउन को नहीं करवाया पूरी चिटिंग होई है, उसके बाउन्जूत मेरे कोच को दमखाया कि आपने उप्जेक्शन क्यों किया, मैंने उनको बोला कि मेरा कोच सही है, आप एक बार UWW से भी एपील करिए कि आपने अमारे खिलाडियों के साथ चिटिंग गी है, अगले दिन UWW ने इंडिया इन बच्चों को नैसल करवाने दो हमें बच्चों का नुक्षान हो रहा है, बच्चे टोनामेंट निखेल पा रहे हैं, वो बोले मुझे फासी पर लटका दो, तो मैं आपको बताना चाहता हूं, उन्होंने अभी दो तिन साथ से एक टोनामेंट चालनों किया है, उपन र करेंगे, और उसके बावजूद बच्चा खुद ट्रेन की टिकेट करवाता है, या वो फ्लाइट में जाता है, खुद होटल का करता है, खुद खाने का करता है, बच्चों को इस विधानी मिलती, और वो मैं उन्हों से पूछना चाहता हूंगी, वो पैसे जाते कहां जो बच्चे देते हैं, एक वजन में दोसो दोसो बच्चे लड़ते हैं, तो तीस वजन हमारे, दस लड़कियों के, दस गरी को रोमर के, और दस फ्रीश ठाल गे, तो वो पैसे जाते कहां से बच्चे खुद ही रहते हैं, अपने और बच्चे खुद कराते हैं, खाते भी के उद्धर वाफी साथ उसमेड़ा कोई फाइदा भी नहीं मिलता उन्हें और रही बात बले अलम्पिक के रूल बनाये थे हमने इसलिए खिलाडी पर्दसन कर रहे हैं पहले तो यह रूल के खिलाफ है यह तो सेक्शुल आरास्मेट के खिलाफ है और रूल की अगर मैं बता क्लिया साथि काहूं है कि सभी के रोगी अगर 5 खिलाडी कवाली करके आते तो 500 होगी उन्हें देज़ हूं और यह ded तो अगर यह वेब्साइट पर पर डाला हुआ है कि ऐसे रूब है आप एक बार तेरे आई आरा बोलेको आई आरा बोलेको जैसे यह भी जैसे उनकी आई-टी सेलेक्टी हुई यह और हमें सोचल मीडिया में गलब कमेंट्स या जो भी है बनाम करेंगी कोशिश कर रहे हैं और उनकी बोल रहे हैं कि हम दिलन और वहां जो पिच्चर के जाती थी वह थीख है कि हम मिलने गए और विनेश का भी सवाल हुटा रहे है विनेश को मतलब अब से लेके दो साल होगे अब रिज भूशन से मिले हुए वह या तो ड्राइस के ताइम में मिल जो हो आते हैं नेशन के टाइम पे इंटरनेस्टल में लेकिन ऐसे फर्सनली विनेश को दो साल हो गए वहां जाए हुए और यह सारे उनके कोशन का अंतर है जो कुछ भी बोल रहे हैं हमें हमारा हुटा बढ़काने के लिए और हमें गलत साबित करने के लिए वो बोल रहे हैं ना कि 10-15 दिन पहले ही मिले थे विनेश अपने आगर किसी कॉमपनेशन में ओ औल आगे वो बोल रहे हैं कि ड्समीन प्याइशन में आये मैं दो साल हो गये रेस्लिंग प्याइशन में बल्ज भुषन से मिलीनी नी हो दो साल तम महीनी मंबता रही हूं मेरेको तो लास याद आ यादर है 2018 2018 में मैं मेरेसादी पहली हूआ बेटा मैं बोल सकता हूँ अंकल देख रूए अपना रहे हैं लड़कियों को उपदनाम करने के कुछ भी बाते बोल रहे हैं उनके IT सेल भी कुछ भी अनाफ्शनाम करी अभी भी हमारे पास लेक पिक्चर है जो वोब करके किसी वो भी मापे खडा किया गया देखो कि ये लड़किया आई है और उनका नाम है स्रीकान ट्रीपाटी वो ट्वीटर पे है ये जहां से भी हमें कोई मतलब नहीं है लेकिन इस आदमी ने ट्वीट किया है तो वो हर तरीके से बदराम करने की कोशिश कर रहें इससे आप एक चीज़ खांदाजा लगा सकते हूं कि मैलाओं के परती उनके मन में कितना सम्मान है सुप्रीम कोड ने भी बोल दिया है कि जो भी कंप्लेंस थी उनका नाम वो पनली नहीं लिया जाएगा या नहीं उजागर हो सकता ना हमने अपनी तरब से एक भी नाम बताया है कौन कंप्लेंस है किसका नाम है वो बंदा किसी मी लड़की का नाम लेके कुछ भी बोल रहा है तो उससे उसकी मान सकता जीख रही है हाँ एक और बार बिल्कुल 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 इस चीज का भी जवाब अभी हम डिली पुलिस का हम बार बार कर रहेंगी हमें भी स्वास नहीं है छे दिन बार कंप्लेंस डिली पुलिस ने की थी अभी भी दिल्ली पुलीस लड़कियों के ब्यान दर्ज नहीं करी है हर वो तरीके अपना रही है, मालने करी है कभी किसी वो बीमार करी है आज तो पूरे जिन से जवाबी नहीं दे रहे हैं कि कब ब्यान दर्ज करेंगे और वो सकते तो दिल्ली पुलीस बिल्कुल हर अभी भी कोशिस करिए है कि यह मामला जितना डिले हो सकता है, जितना इन्खलाडियों को तोड़ा जा सकता है, mentally, या physically, जो भी हम परियक कर सकते हैं, या लड़कियों को तोड़ सकते हैं, पैसे से, पावर से, पुजिश्चन का इस्तमाल कर जिस चीज की लड़ाई लड़ रहे हैं, जिस मान समान की लड़ाई लड़ रहे हैं, वो हमें मिले, तो, एक और आज, इंडिया टीवी से कोई उनका, वो पूछे थे, नोने सवाल पूछा, तो इतने बोभला गई, इतना पागलों की तरह भीएव कर रहे हैं, बहुत सारी ग कि लिवजन पे 140 करोर देश्वाष्यों के सामने ऐसी बासा का प्रियोंग कर सकता है, वो आदमी बंद कमरे में लड़कियों के साथ में कितना किस लेवल तक करता होगा, आप अंता जाल ला सकते हो, बच्वन, अभी तक फ्राइडे को कोट में घेरिंगे, जो अगली है, अ अभी तक बासा कि लाड़े को साथ नहीं होगा, और वो आपने मन माने पत्रकारों को बलाते हो आपे, कि वो मेरे हिसाब से सवाल कुछे, जैसे आज बता रहे हैं, अंडी टीवी का था, अंडी टीवी ने था, इंडी टीवी था, तो उनके शोर से वो छोड़के बागे, क साही का सामना थोड़ी समय तक वो जूट हो सकते हैं, बार-बार में वो जूट नहीं बोल पाएंगे, बोल रहे हैं कि खिलाडी बार-बार में अपनी चीज़े बदल रहे हैं, तो खिलाडी तो और भी बहुत सारी आएंगे, और वो बोल रहे हैं कि भई, पहलवान नहीं ह है उलम्पिक क्वालिफाई है उनका मकसद यह नहीं कि मैं फासीब लटक जाऊंगा और कुम्पीटिशन ओड़े दो यह वह चीज़े नहीं है अगर वह सही में रेस्लिंग की बलाई या रेस्लिंग की लाडियों की बलाई हमारी बलाई जा रहे ना आज भी और बोल रहे हैं कि आप चले जाओ या कॉम्पीटिशन लड़ने दो मैं फासी पेचर ने को तयार हो तो मेरा आप लोगों के माद नमसे एक रिक्वेस्ट रहे सब्सक्राइब से अगर रेस्लिंग की जाएं उसके बाद में कुछ बहुर्ट निक्लता है तो हम दों सी लेकिन अगर वह चाहते हैं कि फैर इन्विस्टिगेशन करें और वो सायोग देना चाहते हैं तो हमारे माद्म से यह सब्सक्राइब निकल गया रहे हैं दो कि जाए उसके बाद में सुप्रीम कोड माने लिए जो भी आदेश देजा जो भी उनकी आगे की कारवाई होगी तो वह हम को मानने होगी धन्यवाद